Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? देखिए, आप लोगों के कहने से मैं बहुत ज़्यादा हार्ड ग्रोथ की वीडियो लेकर आई हूँ। मेरे पास काफ़ी कमेंट आए थे कि मैम आप हार्ड ग्रोथ की वीडियोस दिखाइए। तो देखिए, सबसे पहले आपको पाउडर लगाना है। पाउडर लगाने के बाद आपको वैक्स जो रखनी है वो टेम्परेचर ज़्यादा गर्म नहीं रखना। अगर आप नए नए हैं तो देखिए, मैंने तो, मुझे तो आती है इसलिए मैंने थोड़ी सी गर्म थी, बट अगर आप करते हो तो बहुत हल्की गर्म रखनी है। फिर उसके बाद आपको डायरेक्शन चेक करनी है। और देखिए, लेग्स की जो वैक्सिंग होती है बहुत इजी होती है, क्योंकि उसमें कोई उल्टी सीधी ग्रोथ नहीं होती। उसकी जो डायरेक्शन होती है सीधा नीचे की तरफ होती है। कई बार ऐसा होता है कि लोगों ने ले अपने रेज़र वगैरह लगाया होता है तो उनकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, पर अगर देखा जाए तो लेग्स की वैक्सिंग बहुत ईजी होती है। तो देखिए, सबसे पहले हमने टेलकोम लगा के वैक्स अप्लाई की है। और देखिए, वैक्स बहुत पतली पतली लगानी है और नाइफ़ को थोड़ा दबा के लगाना है। और स्ट्रिप हमेशा ध्यान रखना है, जो खुदरा साइड है उसको ऊपर रखना है, जो प्लेन साइड है उसको आपको नीचे रख के, ये देखिए जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ कितने अच्छे तरीके से मैंने वैक्स को प्रेस करके तब मैंने स्ट्रिप को खींचा है। और हमेशा ये चीज़ ध्यान रखें, आप कोई भी वैक्स करें, वैक्स करने का तरीका एक ही होता है, डायरेक्शन किसी भी वैक्स में अलग नहीं होती है कि आप रीका वैक्स में अलग तरीके से करोगे या और भी कोई वैक्स होती है, जैसे कि हनी वैक्स होती है, डार्क चॉकलेट होती है, बहुत सारी वैक्स होती हैं। तो डायरेक्शन सबकी सेम होती है कि हमेशा अगर आपकी ग्रोथ नीचे की तरफ है तो नीचे की तरफ वैक्स लगाने के बाद आपको ऊपर की तरफ स्ट्रिप को खींचना है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो देखिए, मैं जैसे कि आपको दिखा रही हूँ, आप जब भी हार्ड ग्रोथ होती है, मुझे कमेंट आया था कि मैम मैं वैक्स करती हूँ, मैंने सेम आपके तरीके से वैक्स किए पर मेरे फिर भी बाल छूट गए हैं। तो ये देखिए, आपको हमेशा ये चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आप ऐसे वैक्स करते हो हमेशा पैरों को टाइट रखें। देखिए, टाइट स्टिच करोगे ना आप तो आपका एक एक रुआ तक बाल का कितनी भी हार्ड ग्रोथ हो आपकी बहुत इजीली निकलेगी, इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये देखिए, देखिए मैंने एक हाथ से खींच रही हूँ स्ट्रिप लगाते, दूसरे हाथ से मैं इसको टाइट कर रही हूँ स्किन को अच्छे तरीके से। ये देखिए, ये देखिए, जितने अच्छे से आप स्किन को टाइट करके आप निकालोगे वैक्स उतनी ही अच्छी होगी इन चीज़ों का। और फिर जब देखिए आपको लगता है कि स्ट्रिप में वैक्स ज़्यादा लगे तो आप फोल्ड कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आप आपने एक बार स्ट्रिप खींची फोल्ड कर लिया, एक बार खींची, नहीं। जब आपको लगता है कि अब वैक्स नहीं होगी इससे दोबारा, तो स्ट्रिप को फोल्ड कर देना है। और देखिए, वैक्स करते समय हाइजीन का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो मैंने कॉटन से इनको पाउडर लगाया था। और देखिए, जो नाइफ़ होते हैं वो लकड़ी के भी आते हैं, काफ़ी तरीके के आते हैं। तो जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो स्टील का सेप वो है स्पैचुला।
तो देखिए आपको इस तरीके से वैक्स लगानी है। देखिए तरीका सही होना चाहिए, टूल्स वगैरह से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप लकड़ी वाले नाइफ से वैक्स लगा रहे हैं या स्टील वाले से लगा रहे हैं, आपका तरीका सही होना चाहिए बस। अब देखिए जैसे कि मैंने इस साइड करा, इन आप ये चीज़ें देखिए कि स्किन को जितने अच्छे से आप टाइट करोगे आपके कस्टमर को पेन भी कम होगा और आपकी ग्रोथ भी बहुत अच्छे से निकलेगी। इन चीज़ों का आपको बहुत ध्यान रखना है। ये देखिए बिल्कुल एक एक रुआ जिसे कहते हैं ना, बिल्कुल जैसे कई लोग hard growth करते हैं तो बाल टूट जाते हैं, एक बाल भी आपका इस तरीके से आप कितनी भी hard growth पे करें और नॉर्मल वैक्स से आपका बिल्कुल भी बाल नहीं टूटेगा। क्योंकि देखिए लोग नॉर्मली कहते हैं कि hard growth में हम रीका वैक्स करते हैं तो मैम नॉर्मली आप कोई वैक्स बताइए, हमारे बाल हम करते हैं तो टूटते हैं। आपका तरीका सही होना चाहिए, आप किसी भी तरीके से कोई भी वैक्स से बहुत अच्छी waxing कर सकते हैं। ये देखिए, देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके बाल निकले हैं। ये मैंने किसी के कहने से वीडियो बनाई थी कि मैम हम नॉर्मल वैक्स करते हैं तो हमारी hard growth नहीं निकलती है, तो मैंने कहा मैं इनको वीडियो दिखाऊं। ये देखिए, और देखिए पैरों की waxing बहुत इजी होती है, बहुत इजी, क्योंकि इसमें कोई डायरेक्शन अलग-अलग नहीं होती है। हाथों में क्या होता है कि कोई ऊपर की तरफ होती है, कोई नीचे की तरफ होती है, बट आपने ये डायरेक्शन देखनी है, किसी भी डायरेक्शन में हो, बस उसके अपोजिट वैक्स आपको लगानी है और उसके अपोजिट आपको स्ट्रिप खींचनी है। अगर नीचे की तरफ है तो नीचे वैक्स लगानी है और ऊपर की तरफ आपको स्ट्रिप खींचनी है, बस ये ध्यान रखना है। तो देखिए अब लास्ट इनका जो रह गया है इस तरीके से पूरे पैरों पे, और वैक्स जो लगानी है बहुत पतली पतली लगानी है, ऐसा नहीं है आप बहुत मोटी वैक्स लगाएँ। अगर देखिए आप मोटी वैक्स लगाएँगे तो आपके कस्टमर को बहुत ज़्यादा गर्म लगेगी, इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है। और अगर आप नए नया सीख रहे हो, नया नया काम करते हो, तो ये चीज़ें ध्यान रखें कि जब भी वैक्स लगाते हैं तो आप साथ साथ उनको फूंक मारें कि जो क्लाइंट को गर्म ना लगे। इन चीज़ों पे भी बहुत ध्यान रखना है। ये देखिए हमारे पार्लर में देखिए बहुत अच्छे तरीके से काम होता है, हम अपने क्लाइंट को बहुत अच्छे तरीके से waxing, फेशियल सारा काम बहुत अच्छे तरीके से करते हैं। अगर देखिए आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ठीक है ना, वीडियो को शेयर करें। ये देखिए इस तरीके से यही सेम प्रोसीजर आपको दूसरी तरफ भी करना है। और हमेशा ध्यान रखें, देखिए मैंने अभी हाफ लेग्स दिखाए हैं बट मुझे अपने कस्टमर के फुल करने थे, फुल का भी सेम यही प्रोसीजर है। क्योंकि देखिए लेग्स की मैंने आपको बार बार बोली है कि लेग्स की जो ग्रोथ होती है वो नीचे की तरफ होती है, तो जो मैंने आपको बताया सेम वैसे करके आपको फुल लेग्स वैसे ही करने हैं इस तरीके से। और देखिए कितना इनकी waxing से इतने अच्छे तरीके से इनके पैर क्लीन हुए हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से।
और साथ साथ आपको चेक करना है कि कोई बाल रह तो नहीं गया। अगर कहीं एक आधा बाल रह जाता है तो आपको ये नहीं कि उस एक बाल पे ही वैक्स लगाना है, आप उसके आसपास के और एरिया को भी कवर कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप स्ट्रिप से बाल खींचते हैं तो कोई रुआ रह जाता है, तो आप दोबारा वैक्स लगाएँगे तो जो हार्ड ग्रोथ के जो छोटे मोटे भी बाल होंगे वो भी बहुत अच्छे तरीके से निकलेंगे। और देखिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के कमेंट पढ़ के, जब आप मुझे वीडियोस कमेंट करते हैं कि मैम आप इस चीज़ पे वीडियो बनाइए, उस चीज़ पे बनाइए, जो भी चीज़ होती है आप हेयर कट की, मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे अभी लास्ट टाइम मोना मैम ने मुझे मैसेज किया कि मैम आप हेयर कट का लॉन्ग वीडियो बनाइए। देखिए, लॉन्ग कोई देखना नहीं चाहता, इसलिए थोड़ा लगता है कि इतना लॉन्ग कैसे मैं दिखाऊं, पर पूरी कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को समझ आए। लास्ट टाइम मैंने अपने वीडियोस पे पूछा था कि आप लोग चाहते हैं कि मैं लाइव वीडियो दिखाऊं हेयर कट की, तो येस या नो का कमेंट आया। अभी तक किसी का कोई कमेंट नहीं आया, तो इसलिए मैंने कहा मैं आपसे फिर पूछती हूँ कि अगर आप चाहते हैं तो मैं अपनी लाइव वीडियोस बनाऊंगी हेयर कट वगैरह की। ये देखिए, अच्छे तरीके से आपने देखिए बिल्कुल आपके जो कितनी भी हार्ड ग्रोथ है बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हुई है, ये देखिए। और आपको स्प्रे करके साफ़ करना है अच्छे तरीके से। फिर आपको एलोवेरा जेल लगाना है, क्योंकि देखिए जब हार्ड ग्रोथ होती है तो थोड़ा दाने वगैरह निकलने का लोगों को होता है कि कई लोगों को दाने हो जाते हैं, रैशेज़ हो जाते हैं, तो इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। एलोवेरा जेल लेके अच्छे से अपने कस्टमर की मसाज करें। देखिए, अगर आप पार्लर चलाते हैं तो कोई भी काम ऐसे ना करें कि किया और निपटा दिया। बहुत अच्छे तरीके से अपने कस्टमर को अटेंड करें, अच्छे से मसाज करें। अगर थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा उनके लिए करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छे तरीके से मसाज करी मैंने, फिर उसके बाद ये देखिए इनके, ये देखिए अच्छे तरीके से अब इनका एक एक बाल कितने अच्छे तरीके से निकल गए, पैरों की टैनिंग भी बहुत अच्छे से क्लीन हुई है। ये देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगती तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए।